प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गणित में अभी हम लोग जो है सात नंबर चैप्टर पढ़ाई कर रहे हैं, जिसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति। और निर्देशांक ज्यामिति में सात दशमलव तीन आज हम लोग जो है कंप्लीट करने वाले हैं, क्योंकि क्वेश्चन नंबर तीन, चार और पाँच ही पढ़ाई करना है। काफ़ी महत्वपूर्ण होगा ये सब क्वेश्चन जो है कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, तो ध्यान से सीखने समझने की कोशिश कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। और जितने बच्चे अगर LGR Study App अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। इस ऐप में आप सभी को जो है मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी विषय का जो है वी वी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, V V S subjective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में आपको इस ऐप पर मिल जाएगा। तो आप लोग ज़रूर यह ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप प्ले स्टोर पर भी डाउनलोड कर सकते हैं LGR Study App को। शुरू करेंगे, चीज़ों को सीखने समझने की कोशिश कीजिएगा। तीन नंबर क्वेश्चन से हमारा आज शुरुआत होगा। क्वेश्चन है कि शीर्ष जीरो कॉमा माइनस एक, दो कॉमा एक और जीरो कॉमा तीन वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, लेकिन कुछ अलग बात बोला गया। बोला गया कि ये जो तीनों शीर्ष है वो किसी त्रिभुज का है और उस त्रिभुज से, ठीक है ना, इससे बनने वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। मतलब क्या है, सो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपको समझना होगा पूरे डिटेल में, तो ध्यान से देखने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए कि ये कोई त्रिभुज है, ठीक, यह कोई त्रिभुज मैंने क्या कर लिया, बना लिया हल्का ये। अच्छा एक काम कीजिए, हम अच्छा वाला त्रिभुज ही ले लेते हैं, अच्छा वाला त्रिभुज ले लेते हैं। यहाँ से आप लोग एक मिनट टाइम दे दीजिए हमें, ठीक है। चलो हाँ, एक सेकंड, एक सेकंड, चलो इसी त्रिभुज को हम लोग बड़ा कर लेते हैं। मान लीजिए ये कोई त्रिभुज आपको इस क्वेश्चन में जो बोला गया था वही ये त्रिभुज है, मान लीजिए, तो हमने ये त्रिभुज ले लिया। इस त्रिभुज का नाम मान लीजिए हम ए बी सी दे देते हैं। क्या देंगे, ए बी सी देंगे। मान लीजिए ये ए है जिसका निर्देशांक क्वेश्चन में दे दिया गया है जीरो कॉमा माइनस एक, तो हम यहाँ पर जीरो कॉमा माइनस एक लिखेंगे इसका निर्देशांक। इस बिंदु को हम बी बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, बी। और इसका निर्देशांक है दो कॉमा एक, कितना है, दो कॉमा एक है। तो यहाँ पर हम दो कॉमा एक क्या करेंगे, लिखेंगे। और फिर सी बिंदु का जो है निर्देशांक आप देख सकते हैं कि जीरो कॉमा तीन दिया गया है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं जीरो कॉमा तीन। जीरो कॉमा तीन मान लीजिए ये सी बिंदु का क्या है, निर्देशांक है। अब आपको इस क्वेश्चन में क्या बोला है कि शीर्ष इतना से बनने वाले त्रिभुज के, त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु से, अब इसमें तीन भुजा है तो इस तीनों भुजा का मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल पहले ज्ञात करने के लिए नहीं बोला गया है, आपको बोला गया है कि ये जो त्रिभुज है, ये जो त्रिभुज है, इस त्रिभुज के बारे में आपको बोला गया कि इस त्रिभुज के तीनों भुजा को लीजिए और तीनों भुजा का मध्य बिंदु, इस त्रिभुज के तीनों भुजा का मध्य बिंदु ले लीजिए। इस त्रिभुज के तीनों भुजा का क्या लेना है आपको, मध्य बिंदु लेना है। तो मान लीजिए ए बी जो भुजा है इसका मध्य बिंदु ये है, ठीक, बी सी भुजा ये है मान लीजिए इसका मध्य बिंदु, और जो ए सी भुजा है उसका मध्य बिंदु मान लीजिए कि ये है, ठीक है। और आपको इस तीनों भुजा को क्या कर देना है, मिला देना है। मिलाने से पहले इसका कुछ हम नाम दे देते हैं। इसका नाम दे देते हैं पी क्यू आर। मान लीजिए ये पी है, ये क्यू है, ठीक, और ये आर मध्य बिंदु है। अब आप सभी जानते हैं कि इस तीनों को हम क्या करेंगे, मिलाएंगे तो एक त्रिभुज बनेगा। वही करने के लिए आपको बोला जा रहा है। इस तीनों को आपने क्या कर दिया, मिला दिया। इस तीनों को मिलाने से क्या बना, एक त्रिभुज बना पी क्यू आर। तो आपको इसी पी क्यू आर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए बोला गया है। देख सकते हैं कि भुजाओं के मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये जो भुजा है और इसका जो मध्य बिंदु से त्रिभुज बना है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए पहले बोला आपको, और फिर आगे बोला है कि इस क्षेत्रफल का, इस क्षेत्रफल का दिए हुए त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। तो आपको पहले क्या करना है, अनुपात ज्ञात करना है पुराने वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल से। तो पहला काम आपको क्या करना है, तो देखिए ये पी क्यू आर जो त्रिभुज है इसका क्षेत्रफल निकालना है, और फिर बाद में आपको ए बी सी त्रिभुज का भी क्षेत्रफल निकालना होगा, क्योंकि नए त्रिभुज और पुराने त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात आपको निकालने के लिए बोला गया है, और तब जाकर के ये फाइनल होगा। लेकिन हम त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल कैसे निकाल पाएंगे, क्योंकि मेरे पास त्रिभुज पी क्यू आर का जो है, आप ध्यान दीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि त्रिभुज पी क्यू आर का जो निर्देशांक है, जो पी क्यू आर के शीर्ष हैं पी क्यू आर, उसका हमें निर्देशांक ही नहीं पता है कि पी का निर्देशांक कितना होगा, क्यू का निर्देशांक कितना होगा और आर का निर्देशांक कितना होगा, यही मुझे नहीं पता है। तो <clears throat> कैसे पता चलेगा? आप देख सकते हैं पी ए बी का मध्य बिंदु है, क्यू इसी तरह से बी सी का मध्य बिंदु है और आर ए सी का मध्य बिंदु है। तो हमें पहले पी क्यू और आर का निर्देशांक निकालना पड़ेगा और तब जाके हम क्या करेंगे, जो है पी क्यू आर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख भी देते हैं, माना पी क्यू आर जो है त्रिभुज ए बी सी के मध्य बिंदु है, लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लिख देंगे माना P Q R P comma Q और आर, पी कॉमा क्यू और आर त्रिभुज ए बी सी के भुजाओं का, त्रिभुज ए बी सी के भुजाओं का, भुजाओं का मध्य बिंदु है, भुजाओं का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। हमने क्या कर दिया, लिख दिया कि पी क्यू आर जो है वो, अच्छा एक मिनट यहाँ पर हल्का हो गया मिस्टेक, उसको समझ लीजिएगा। पी क्यू और आर लिखना चाहिए हमें, तो हम सीधे पी क्यू आर लिख दिए, ठीक है। तो हम लिख देंगे माना पी क्यू और आर और आर, पी क्यू और आर त्रिभुज ए बी सी के भुजाओं का मध्य बिंदु है, ये हमने मान लिया। अब चूंकि पी क्यू आर मध्य बिंदु है तो इसीलिए सबसे पहले हम पी का निर्देशांक निकालेंगे। तो लिखेंगे इसीलिए <clears throat> पी का निर्देशांक बराबर, पी का निर्देशांक बराबर, तो देखिए पी ए बी का मध्य बिंदु है, तो पी ए बी का मध्य बिंदु है तो मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने का तो फॉर्मूला है x one plus x two बट्टे टू और comma y one plus y two बट्टे two, x one plus x two बट्टे टू और y one plus y two बट्टे टू। अब आप में <clears throat> आपको करना क्या है, सीधा मान बैठाते जाना है, आंसर आपको मिल जाएगा, पी का निर्देशांक मिल जाएगा। तो देखिए अगर पी ए बी का मध्य बिंदु है तो ए होगा एक्स वन वाई वन और बी का जो निर्देशांक है वो होगा एक्स टू वाई टू। तो एक्स वन का मान जीरो और एक्स टू का मान दो, तो जीरो प्लस दो और बट्टे में हम लिख सकते हैं दो, जीरो प्लस दो और बट्टे में क्या लिख देंगे, दो लिख देंगे। फिर कॉमा है तो कॉमा लगा देंगे और y one plus y two, तो वाई वन का मान है माइनस वन और वाई टू का जो मान है वो आ, वन है, जिसको हम प्लस वन भी बोल सकते हैं। <clears throat> अच्छा एक मिनट, हाँ चलिए कोई दिक्कत नहीं, आप लोग करते चलेंगे। माइनस वन और ये हो गया प्लस वन और बट्टे में क्या लगा देंगे भाई साहब, हम लगाएंगे दो। अब आप इसको सॉल्व कीजिए आगे, तो आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए जीरो और दो जीरो होगा, जीरो बट्टे कितना होगा सर, दो होगा, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं जीरो बट्टे दो और फिर कॉमा देख लीजिए माइनस, अच्छा एक मिनट एक मिनट, जीरो बट्टे दो नहीं होगा, हल्का दिमाग लगाइए आप लोग कि जीरो नहीं होगा, जीरो प्लस दो तो दो होगा ना, जीरो प्लस दो होगा यहाँ पर दो, और यहाँ पर माइनस एक और प्लस एक ये होगा जीरो, ये क्या होगा तो जीरो बट्टे दो ये वाला होगा। आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ पर हम <clears throat> लिख देते हैं दो बट्टा दो कितना होगा प्यारे बच्चों, एक होगा, और फिर कॉमा लगाएंगे और जीरो बट्टा दो कितना होगा तो सर ये जीरो होगा, तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, जीरो लिख देंगे, यानी कि P का निर्देशांक मिल गया, कितना मिला तो एक कॉमा जीरो, एक कॉमा क्या मिला, जीरो मिल गया। अब आप Q का निर्देशांक निकाल लीजिए इसी तरीका से, Q भी B और C का मध्य बिंदु है, Q भी B और C का मध्य बिंदु है, तो चलिए हम अब निकालेंगे Q का निर्देशांक। Q का निर्देशांक निकालेंगे तो Q का निर्देशांक निकालने के लिए आप सभी जानते हैं x one plus x two बट्टे two comma y one plus y two बट्टे क्या होगा, टू होगा। अब आप देखिएगा यहाँ पर क्या करना होगा, सीधी सी बात है कि Q B और C का मध्य बिंदु है, इसीलिए B का निर्देशांक एक्स वन वाई वन का मान होगा और C का निर्देशांक एक्स टू वाई टू का मान होगा। तो एक्स वन का मान दो और एक्स टू का मान जीरो, तो दो प्लस जीरो हम लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, एक्स वन का मान दो और एक्स टू का मान जीरो और बट्टा में तो दो है तो दो रहेगा ही रहेगा। वाई वन का मान एक और वाई टू का मान तीन, वाई वन का मान एक और वाई टू का मान कितना, आ, बिल्कुल ठीक है तीन है। <clears throat> तो चलिए हम लोग एक और तीन के बारे में क्या करते हैं, समझते हैं। एक मिनट एक मिनट, हाँ तो यहाँ पर वाई वन का मान एक और वाई टू का मान तीन, तो एक प्लस तीन लिखना होगा। तो यहाँ पर हम वाई वन का मान एक दे देंगे और वाई टू का मान तीन दे देंगे और बट्टे में दो आ, देना है। फिर आप बढ़ जाइए आगे, आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास जीरो और प्लस दो, तो दो बट्टा दो हो जाएगा। फिर कॉमा लगाएंगे और क्या होगा तो तीन एक कितना होगा, तो सर तीन एक हो जाएगा चार, तो हम चार बट्टा क्या लिख सकते हैं, दो लिख सकते हैं। फिर आप बढ़िएगा आगे, तो आगे बढ़िएगा तो क्या होगा देखिएगा, यहाँ पर दो बट्टा दो हो जाएगा एक, और चार को दो से भाग दीजिएगा तो ये हो जाएगा दो, यानी कि एक कॉमा दो मिल गया। इसका निर्देशांक मिला एक कॉमा दो, एक कॉमा कितना मिला, दो मिला। इसी तरह से हम आर का निर्देशांक निकाल सकते हैं, लिखेंगे एवं एवं आर का निर्देशांक, आर का निर्देशांक। तो आर का निर्देशांक प्यारे बच्चों आप सभी जानते हैं आर चूंकि मध्यबिंदु है, इसीलिए इसका निर्देशांक निकालने का formula x one plus x two बट्टे टू होगा, और y one plus y two बट्टे क्या होगा, टू होगा। अब इसमें मान रख दीजिए, मान रखिएगा तो फिर क्या होगा यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा। आप देख सकते हैं कि आर ए और सी का मध्य बिंदु है। आर अगर ए और सी का मध्य बिंदु है तो होगा क्या कि ए का जो निर्देशांक है एक्स वन वाई वन होगा और सी का निर्देशांक एक्स टू वाई टू होगा। तो एक्स वन का मान जीरो और एक्स टू का मान भी यहाँ पर है जीरो, यानी कि हम लिखेंगे जीरो प्लस जीरो और बट्टे में टू, फिर कॉमा लगाएंगे, y one plus y two को ढूंढिए, वाई वन है माइनस वन, वाई टू है तीन, तो हम यहाँ पर माइनस वन और प्लस तीन लिखेंगे, बट्टे में दो है तो दो लिख देंगे, और फिर हम आ, हल्का आगे आ जाते हैं और यहाँ पर इसका वैल्यू क्या करते हैं लिखने की कोशिश करते हैं। जीरो और जीरो हो जाएगा सर जीरो बट्टा दो, जीरो बट्टा कितना होगा दो होगा, और फिर ये माइनस वन करेंगे तो दो बट्टा दो हो जाएगा, दो बट्टा दो हो जाएगा। अब आप बढ़िए आगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं जीरो बट्टा दो जो कि जीरो हो जाएगा और दो बट्टा दो यानी कि ये एक होगा, तो जीरो कॉमा एक मिला इसका निर्देशांक। कितना मिला इसका निर्देशांक मिला जीरो कॉमा एक। अब आपको तीनों बिंदु का निर्देशांक मिल चुका है। तो सबसे पहले हम त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल निकालेंगे, तो लिखेंगे इसीलिए त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल बराबर, त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल बराबर। अब चूंकि प्यारे बच्चों क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं तो आपको क्षेत्रफल सूत्र लिखना ही पड़ेगा। वन बट्टा two into x one into आप सभी जानते हैं वाई two minus y three और plus x two into y three minus y one और फिर प्लस में क्या करना है तो एक्स थ्री करना है और y one minus y two करना है, y one minus y two करना है। इस कोष्ठ को कर दीजिए बंद। अब आप वैल्यू बैठाइए, आंसर पाइए। तो P होगा पहला बिंदु, Q होगा दूसरा बिंदु और R होगा तीसरा बिंदु। इसी सोच से आप आगे बढ़ेंगे। एक बट्टा दो जो है वो एक बट्टा दो लिख लिया जाएगा। अब आप एक्स वन का मान देखिए, तो एक्स वन का मान क्या होगा, P का x निर्देशांक होगा एक्स वन, तो एक्स वन का मान हो गया एक, तो यहाँ पर हम एक्स वन का मान क्या करेंगे, एक रख देंगे। फिर कोष्ठ के अंदर y two minus y three, तो y two minus y three देखिए कि क्या होगा, वाई टू होगा टू और वाई थ्री होगा वन, यानी कि टू माइनस वन करना होगा। टू माइनस क्या करना होगा, वन करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर जो है टू माइनस वन करेंगे और फिर हमें एक्स टू का मान रखना है। किसका रखना है, एक्स टू का मान। यहाँ पर देख सकते हैं एक्स टू, तो एक्स टू का मान आपको पता होगा कि वन है, क्योंकि पी के बाद एक क्यू है, तो ये एक्स टू का मान वन आपको मिल रहा है, तो वन लिख देंगे हम लोग यहाँ पर। तो लिखिए यहाँ पर प्लस में हम वन लिख दिए और फिर क्या करेंगे y three minus y one, तो देखिए y three minus y one कीजिए। <clears throat> वाई थ्री आपका वन और वाई वन है जीरो, तो वन माइनस जीरो करना होगा। क्या करना होगा, वन माइनस जीरो करना होगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड, <clears throat> हम्म, तो वन माइनस क्या कर देंगे, जीरो, और फिर एक्स थ्री का मान रखना है। देखिए एक्स थ्री कितना है, एक्स थ्री है प्यारे बच्चों जीरो, तो यहाँ पर हमें रखना होगा एक्स थ्री का मान जीरो। तो चलिए हम प्लस में क्या कर देंगे, जीरो लिख देंगे और into y one minus y two, तो वाई वन का वैल्यू है जीरो और वाई टू का वैल्यू है दो। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो एक minute, y one minus y two करना है, एक सेकेंड रुक जाइए। हाँ, y one minus y two करना है, तो रखिए मान क्या होगा, तो वाई वन का मान जीरो और वाई टू का मान दो है, तो जीरो माइनस दो करना होगा। जीरो माइनस क्या करेंगे प्यारे बच्चों, हम दो करेंगे। फिर कोष्ठ वगैरह को बंद कर दीजिए। बढ़ते हैं आगे, हम लोग चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या होगा देखिए, इसको सॉल्व कीजिएगा तो बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, सिंपल चीज़ है। एक बट्टा दो होगा, कोष्ठ के अंदर देखिए ये एक रख लीजिए और कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, दो में से एक घटाइएगा तो एक होगा, फिर प्लस वन है तो प्लस वन होगा, एक में से जीरो घटाइएगा तो एक होगा, फिर प्लस जीरो और गुने दो में से जीरो में से दो घटाइएगा तो आपका माइनस दो ही होगा। फिर कोष्ठ को कर देंगे बंद, फिर बढ़िए आगे, एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो होगा। कोष्ठ को देख लीजिए, एक गुने एक प्यारे बच्चों एक होगा, बीच में प्लस है तो प्लस, फिर एक गुने एक यहाँ पर एक होगा, और जीरो को दो से गुना कीजिएगा तो वो जीरो ही होगा। तो यहाँ पर आपको क्या मिला, एक बट्टा आपको दो पहले से है, कोष्ठ हटेगा तो गुना होगा, और एक और एक होगा दो, तो दो से दो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कट जाएगा, दो से दो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, एक मिल जाए, हाँ मिल गया आपको यहाँ पर आंसर, क्या आंसर मिला, एक। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं एक वर्ग इकाई, एक वर्ग इकाई, एक वर्ग इकाई आपको मिल गया कौन चीज, एक वर्ग इकाई मिल गया त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल। अब चूंकि क्वेश्चन में क्या बोल रहा है देख लीजिए, क्वेश्चन में बोल रहा है कि इस क्षेत्रफल का, ठीक है, दिए हुए त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। तो दिया हुआ त्रिभुज कौन था, एबीसी था, तो एबीसी के क्षेत्रफल के साथ आपको पी क्यू आर त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है उसका अनुपात ज्ञात करना है। तो इसका मतलब है कि एबीसी त्रिभुज का क्षेत्रफल भी आपको निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल निकालते हैं, लिखेंगे अब त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर क्या लिखेंगे, अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा बताइए। त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है एक बट्टा दो इंटू, आप फार्मूला तो वही होगा, फार्मूला लिख लेते हैं, X one into Y two minus Y three, Y two minus क्या होगा प्यारे बच्चों, वाई थ्री होगा, फिर प्लस में होगा आपका X three, sorry X two होगा, और Y three minus Y one होगा, वाई थ्री माइनस क्या होगा, वाई वन होगा, और फिर प्लस में होगा आपका एक्स थ्री, एक्स थ्री होगा, और फिर कोष्ठ बंद करेंगे, और कोष्ठ बंद करके क्या करेंगे, तो Y one minus Y two, Y one minus Y two ये करेंगे, कोष्ठ वगैरह बंद कर दीजिए और यहाँ पर मान बैठाने का प्रयास कीजिए। तो देखिए एक बट्टा दो जो है वो एक बट्टा दो ही होगा। कोष्ठ के अंदर एक्स वन, चूँकि ए बी सी का क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं तो आपको ए बी सी ही केवल दिखना चाहिए, पी क्यू आर को अभी आप नहीं देखेंगे। ए होगा पहला बिंदु, बी होगा दूसरा बिंदु और सी होगा तीसरा बिंदु, इसीलिए ए का निर्देशांक एक्स वन वाई वन होगा, बी का निर्देशांक एक्स टू वाई टू और सी का एक्स थ्री वाई थ्री। तो एक्स वन का मान यहाँ पर मुझे मिल रहा है जीरो, कितना मिल रहा है, जीरो, ठीक है।
तो यहाँ पर हम रख देंगे जीरो। कोष्ठ के अंदर y two minus y three करना है, तो देखिएगा y two minus y three क्या होगा, तो वाई टू है प्यारे बच्चों वन और माइनस करना है वाई थ्री, तो वन और माइनस थ्री होना पड़ेगा यहाँ पर। वन माइनस कितना होगा, एक मिनट, हाँ वन माइनस थ्री होगा। चलिए लिखते हैं, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, वन माइनस थ्री लिख दिए, फिर प्लस में आपको एक्स टू का मान लिखना है। एक्स टू का मान देखिए कितना है, तो एक्स टू का मान आप देख रहे हैं कि हम्म, दो है। कितना एक्स टू का मान दो है, तो हम यहाँ पर दो लिख देंगे। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो लिखेंगे। फिर कोष्ठ के अंदर y three minus y one, तो y three minus y one कीजिए। वाई थ्री यहाँ पर आपको दिख रहा है तीन और वाई वन है माइनस वन, तो देखिएगा क्या होगा, तो तीन और फार्मूला का माइनस और वो था माइनस वन, तो माइनस वन जो है ना वो प्लस वन बना लेगा यहाँ पर। फिर आपका प्लस में है एक्स थ्री, एक्स थ्री का वैल्यू जीरो था शायद, हाँ एक्स थ्री का वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सी का एक्स निर्देशांक जीरो है, तो एक्स थ्री का वैल्यू यहाँ पर आपका क्या हो गया प्यारे बच्चों, जीरो हो गया। फिर कोष्ठ के अंदर देखेंगे y one minus y two, तो देखिए y one minus y two क्या होने वाला है, <clears throat> y one minus y two क्या होने वाला है देखने की कोशिश कीजिएगा। तो वाई वन है माइनस वन और वाई टू है वन, तो माइनस वन और वन है, तो माइनस वन लिखेंगे, फार्मूला का माइनस और वाई टू का मान माइनस वन, इसको कोष्ठ बंद कर दीजिए। अब आगे बढ़िएगा, बढ़ते हैं आगे, लेकिन यहाँ पर आ, एक स्लाइड लेना होगा, तो एक मिनट रुक जाइए, स्लाइड ले लेते हैं। चलिए हो जाएगा एक ही स्लाइड में अब। तो इससे आगे हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। आइए अगले स्टेप में देखते हैं क्या होगा। अगले स्टेप में आइएगा तो सिंपल सी बात है, अच्छा कलर चेंज हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। वन बाई टू जो है वन बाई टू रहने दीजिएगा। कोष्ठ के अंदर देखिएगा कि क्या हो रहा है। देखिए तीन में से एक घटाइएगा तो माइनस दो होगा और यहाँ पर जीरो है, तो हम लिखेंगे जीरो गुने माइनस दो। वैसे तो ये कट के जीरो हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं लिख रहा हूँ इसको। फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि दो है और ये तीन प्लस एक कोष्ठ के अंदर चार हो जाएगा, चार गुने दो लिखना होगा, तो हम लिखेंगे चार गुने दो। क्या लिखेंगे, तो दो गुने चार होगा ना, दो और गुने क्या होगा, चार होगा। देखिए कोष्ठ के बाहर दो है और तीन एक चार हो जाएगा, तो वही बात है यहाँ पर। तो हम इस दो को अच्छा से लिख देते हैं, देखिएगा तो दो गुने चार हो गया। फिर आगे देखिएगा तो प्लस जीरो था, हमें एक्स थ्री का जैसा कि मान याद है जीरो है, और जीरो को गुना करना minus one minus one minus two होगा, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं माइनस टू।
जीरो गुने माइनस टू, ये अब कोष्ठ बंद कर दीजिए और फिर देखिए आगे क्या हो रहा है। ये एक बट्टा दो आपको दिख रहा है, कोष्ठ के अंदर देखिए माइनस दो को जीरो से गुना कीजिएगा तो जीरो, दो चौके ये केवल जो है आठ हो जाएगा और फिर माइनस दो को जीरो से गुना कीजिएगा तो प्यारे बच्चों ये भी हो जाएगा जीरो। अब आप देखिए कि क्या हो रहा है, एक बट्टा दो दिख रहा है, जीरो आठ जीरो कितना होगा सर, कोष्ठ हटेगा तो ये गुना होके आठ आ जाएगा, कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। दो से आठ को भाग दीजिएगा चार होगा, दो को आठ से भाग दीजिएगा कितना होगा, चार होगा। तो यहाँ पर आपको इसका क्षेत्रफल निकल गया चार वर्ग इकाई, चार वर्ग इकाई। तो दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको मिल चुका है। तो अब आप अनुपात निकालिएगा, क्या निकालिएगा, अनुपात। तो लिखेंगे इसीलिए त्रिभुज पी क्यू आर के क्षेत्रफल का क्या लिखेंगे, एक मिनट, त्रिभुज पी क्यू आर के क्षेत्रफल का, त्रिभुज पी क्यू आर के क्षेत्रफल का त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल से अनुपात, से अनुपात, यानी का त्रिभुज पी क्यू आर के क्षेत्रफल का त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल से जो है उसका हम निकालने वाले अनुपात। तो क्या होगा, अनुपात कितना होगा, त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल कितना था, तो देख सकते हैं कि एक वर्ग इकाई था तो एक लिख देंगे, और इसका तो अभी चार निकला है तो हम चार लिखेंगे, यानी कि फाइनल आंसर एक अनुपात चार होगा। ठीक है, अब हम बढ़ेंगे आगे। ये क्वेश्चन आप लोग इतना हल्का लंबा गया है तो आप लोग हल्का इसको मैनेज कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे, हम देखेंगे आपके चार नंबर क्वेश्चन को। बहुत सिंपल है और आराम से आप बना भी लीजिएगा। क्वेश्चन में है कि उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष क्रमशः आपको यहाँ पर चारों शीर्ष दे दिए गए हैं। भाई साहब त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हम लोग सीख रहे थे, लेकिन इस क्वेश्चन में चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए बोल दिया गया, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम पहले एक क्या कर लेंगे तो चतुर्भुज बना लेंगे। हम एक क्या बना लेंगे, चतुर्भुज बना लेंगे और फिर हम उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर एक चतुर्भुज ले लेते हैं।
हल्का बिल्कुल ठीक ही है, समझने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए कि यहाँ पर मैंने एक चतुर्भुज लिया, यहाँ पर मैंने क्या लिया कि भाई साहब चतुर्भुज लिया, एंड इसी चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए बोला जा रहा है, ऐसा सोचिए, ठीक है, ऐसा सोचिए। तो इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे आइए देखते हैं। ये चतुर्भुज है मान लीजिए, इसका नाम हम ए बी सी डी दे देते हैं। क्या दे देते हैं? ए बी सी डी। मान लीजिए कि ये ए है और ए का निर्देशांक माइनस दो कॉमा माइनस चार, सॉरी माइनस चार कॉमा माइनस दो दिया गया है, माइनस चार कॉमा यहाँ पर आपको माइनस दो दिया है। फिर इसको हम बी बोल देते हैं और इसका निर्देशांक माइनस तीन कॉमा माइनस पाँच दिया गया है, आप क्वेश्चन में देख लेते हैं, देख सकते हैं। और ये सी है, सी का निर्देशांक आप देख सकते हैं कि तीन कॉमा माइनस दो दिया गया है, तो हम यहाँ पर तीन कॉमा माइनस दो लिख सकते हैं। और इसका निर्देशांक देते हैं, मान लीजिए इसका डी नाम देते हैं, ये दो कॉमा तीन है, दो कॉमा कितना है, तीन है। ये हमने मान लिया एक चतुर्भुज। भाई साहब त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना अभी तक हम लोग सीखे हैं, चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना तो नहीं सीखे हैं, लेकिन याद रखिएगा इसका भी क्षेत्रफल हम लोग आराम से निकाल लेंगे। बोलिए कैसे निकालेंगे? तो आप चतुर्भुज को त्रिभुज बना सकते हैं। आप चतुर्भुज को क्या बना सकते हैं? त्रिभुज बना सकते हैं। और चाहे तो हम इसका दूरी सूत्र से भी निकाल सकते हैं, लेकिन छोड़िए उसको, आप इसे त्रिभुज बना लीजिए। त्रिभुज कैसे बनाएंगे? आप अगर एक विकर्ण खींच दीजिएगा, क्या खींच दीजिएगा? एक विकर्ण। मान लीजिए कि ये विकर्ण हमने ए से सी एक विकर्ण क्या कर दिया, खींच दिया। अब जैसे ही आपने ए से सी एक विकर्ण खींचा तो ये चतुर्भुज दो त्रिभुज में बदल गया। एक त्रिभुज है ए बी सी और दूसरा त्रिभुज है ए सी डी, ए सी डी। अब आपका काम क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। अब आप दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा और दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा तो उसके बाद दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को जोड़ दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। चलिए हल करते हैं। हल करने के लिए जाएंगे सबसे पहले तो फिगर में ही हमने सब कुछ लिख दिया है, फिगर से बाहर हमें अब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हम डायरेक्ट जो है त्रिभुज एबीसी का पहले क्षेत्रफल निकालेंगे। लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर। तो चलिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकालने के लिए सबसे पहले फार्मूला लिखना होगा, तो फार्मूला लिख लीजिए x one into y two minus y three, ठीक है, और फिर प्लस में होगा x two into y three minus y one, y three minus क्या करेंगे वाई वन, और फिर प्लस में एक्स थ्री करना है और into y one minus y two, y one minus y two, और इस कोष्ठ को क्या कर दीजिएगा, ऐसे बंद कर दीजिएगा। हल्का हम पीछे से बराबर का चिन्ह ले लेते हैं, आप लोग मतलब जगह रहेगा आप लोगों को तो आप लोग सीधा सीधा बराबर का चिन्ह लीजिएगा। एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिखेंगे, फिर कोष्ठ के अंदर जो भी चीज़ें होगा उसको हम सेम टू सेम दिखाएंगे। देखिएगा यहाँ पर ए बी सी का हम क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं, मतलब इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने हम जा रहे हैं। तो ए होगा पहला बिंदु, बी होगा दूसरा बिंदु और सी होगा तीसरा बिंदु। तो देखिए एक्स वन का मान हो जाएगा यहाँ पर आपका माइनस चार, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे माइनस चार, ठीक है। फिर कोष्ठ के अंदर क्या लिखना है y two minus y three, तो वाई टू का मान है माइनस पाँच और इसका मान है माइनस टू, तो वाई टू का मान तो माइनस पाँच लिखेंगे, फार्मूला में माइनस है तो माइनस लिखेंगे, लेकिन वाई थ्री का मान है माइनस दो, तो माइनस दो और ये माइनस हो जाएगा प्लस दो। फिर यहाँ पर एक्स टू का मान लिखना है, तो एक्स टू का मान आप देख सकते हैं माइनस तीन है, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए माइनस तीन, ठीक है। और फिर माइनस तीन लिखने के बाद क्या करना है, तो y three minus y one करना है, y three minus y one करना है। तो चलिए y three minus y one हम लोग करने की कोशिश करते हैं, क्या होगा समझिएगा आप लोग कि क्या है नहीं है। वाई थ्री का वैल्यू है प्यारे बच्चों माइनस दो, कितना है माइनस दो देख सकते हैं, तो यहाँ पर हम माइनस दो लिख देंगे और वाई वन का वैल्यू है माइनस दो, तो फार्मूला वाला माइनस और ये वाला माइनस हो जाएगा प्लस दो, प्लस कितना होगा दो होगा। फिर एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का वैल्यू देख सकते हैं कि तीन है, तो हम यहाँ पर प्लस क्या लिखेंगे तीन लिखेंगे, और फिर वाई वन जो कि माइनस दो है तो हम यहाँ पर माइनस दो लिखेंगे, और माइनस वाई टू जो कि माइनस पाँच है तो माइनस पाँच यहाँ पर प्लस पाँच बन जाएगा। अब आप इसको आगे सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो ये एक बट्टा दो आपको दिखाई दे रहा है, एक बट्टा दो ही होगा। फिर ये माइनस चार आप माइनस चार रहने दीजिए, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा माइनस पाँच और प्लस दो हो जाएगा माइनस तीन। फिर आप देख लीजिए माइनस तीन है तो माइनस तीन रखने दीजिए, माइनस दो प्लस दो हो जाएगा जीरो, ठीक है। फिर प्लस तीन है तो आप प्लस तीन लिख लीजिए, कोष्ठ के अंदर देखिए कि पाँच माइनस दो क्या होगा तीन होगा, ये कोष्ठ बंद कर दीजिए। फिर आप बढ़ जाइए आगे, एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो ही रहेगा। फिर कोष्ठ के अंदर क्या हो रहा है, तो माइनस चार गुने माइनस तीन, तो चार तिया प्लस बारह हो जाएगा। फिर माइनस तीन को जीरो से गुना कीजिएगा तो ये जीरो होगा और तीन तिया नौ होगा। कोष्ठ कर दीजिए बंद, आगे बढ़ जाइए। एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिखिए, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, बारह और नौ इक्कीस होगा। बारह और नौ कितना होगा, इक्कीस होगा। ठीक है, तो हम देखते हैं आगे क्या होगा। यहाँ पर आप काट नहीं सकते हैं, नहीं काट सकते हैं तो सिंपली इक्कीस को एक से गुना कर दीजिए, इक्कीस बट्टे हो गया दो, इक्कीस बट्टे दो वर्ग इकाई, वर्ग इकाई, ये एक त्रिभुज का क्षेत्रफल मिल गया। इसी तरह से दूसरा त्रिभुज का भी क्षेत्रफल निकालेंगे हम लोग। तो चलिए दूसरा त्रिभुज का भी क्षेत्रफल हम लोग क्या करते हैं, निकालते हैं। करना क्या होगा, सिंपल ही काम है। अब इस वाले त्रिभुज का तो क्षेत्रफल निकल गया, इस वाले त्रिभुज का, अब हम निकालेंगे इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसका नाम होगा ए सी डी। तो ए होगा पहला बिंदु और जो सी होगा वो दूसरा बिंदु होगा और डी होगा तीसरा बिंदु। तो चलिए लिखते हैं त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल लिखेंगे पुनः त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल। चलो भाई लिखते हैं पुनः त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल। तो ए सी डी का क्षेत्रफल आ, कितना होगा समझिएगा। चलिए सबसे पहले तो आप सूत्र लिख लीजिए, मतलब फार्मूला लिख लीजिए। तो एक बट्टा कितना होगा, दो होगा, into x one into y two minus y three, ठीक, और प्लस में जो है वो x two into y three minus क्या होगा प्यारे बच्चों, वाई टू होगा, y three minus y three minus y one होगा, ना कि वाई टू होगा, y three minus y one. तो यहाँ पर हम लिख लेंगे वन, ठीक है, और प्लस में होगा x three, x three into y one minus y two, y one minus y two होगा। कोष्ठ बंद करेंगे, बड़ी कोष्ठ बंद करेंगे। अब मान बैठाते चलिए, सिंपल है, देखिएगा आराम से बन जाएगा। एक बट्टा दो जो है एक बट्टा दो होगा, कोष्ठ को बंद कर दीजिए। अब ए सी डी, ए सी डी देखिएगा आप लोग, ए होगा पहला बिंदु, सी होगा दूसरा बिंदु और डी होगा तीसरा बिंदु। तो एक्स वन का मान होगा माइनस चार, एक्स वन का मान कितना होगा माइनस चार, क्योंकि पहला बिंदु तो यही है। तो हम एक्स वन का मान यहाँ पर रख लेते हैं, कितना रखते हैं, माइनस चार रखते हैं। कोष्ठ बंद करेंगे, y two minus y three करना होगा, तो वाई टू है माइनस दो और वाई थ्री है तीन, तो माइनस दो और माइनस तीन हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस दो फार्मूला वाला माइनस और वाई थ्री का मान थ्री, प्लस में यहाँ पर आपको एक्स टू लेना है, तो एक्स टू देख लीजिए, एक्स टू है यहाँ पर तीन, तो हम यहाँ पर एक्स टू का मान लिख देंगे तीन और y three minus y one, तो वाई थ्री का <clears throat> मान तो तीन था, वाई थ्री का जो मान है वो तीन है और माइनस वाई वन जो कि माइनस टू है, y three minus y one बिल्कुल ठीक है, वाई थ्री का मान तीन और वाई वन का मान माइनस दो, तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन फार्मूला वाला माइनस और वाई वन का मान माइनस दो है तो यहाँ पर प्लस दो हो जाएगा, प्लस में एक्स थ्री लिखना है जो कि है यहाँ पर दो, कितना है? दो है तो दो लिख देंगे। कोष्ठ के अंदर y one minus y two, तो देख लीजिए वाई वन क्या है वाई टू क्या है। वाई वन प्यारे बच्चों है माइनस दो और वाई टू भी माइनस दो, तो क्या होगा? माइनस दो फार्मूला वाला माइनस और वाई टू का मान माइनस दो है तो ये प्लस दो यहाँ पर बना लेगा। हम बढ़ेंगे आगे, अगला चीज़ आप समझने की कोशिश कीजिएगा, एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो होगा। कोष्ठ के अंदर देखिए माइनस चार और गुने माइनस दो और माइनस तीन, ये हो जाएगा भाई साहब माइनस पाँच, ठीक। प्लस तीन आपको दिखाई दे रहा है, लिख लीजिए, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा और तीन दो पाँच होगा, प्लस है तो प्लस, दो है तो दो, गुना लिखिए, माइनस दो प्लस दो हो जाएगा जीरो, कितना होगा जीरो होगा। फिर क्या करेंगे, एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिखेंगे, कोष्ठ के अंदर देखिए क्या चीज़ें हैं, माइनस चार को माइनस पाँच से गुना कीजिएगा तो माइनस माइनस प्लस बीस हो जाएगा, चार पंचे बीस, और फिर प्लस है तीन पंचे पंद्रह, ठीक, और प्लस में जीरो को दो से गुना कीजिएगा तो ये तो जीरो ही होगा। आगे बढ़ जाइए, क्या हो रहा है देखने की कोशिश कीजिए। वन बट्टा टू तो आपको दिख रहा होगा, ये ये वन बट्टा टू, एक मिनट जाइए, चलो एकदम आराम से धीरे धीरे पढ़ना है, कोई धरफड़ी नहीं है। वन बट्टा टू लिख लिया, कोष्ठ हटाएंगे तो गुना आएगा, और बीस और पंद्रह कितने हो जाएंगे, पैंतीस हो जाएगा। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, एक बट्टा दो जो है, एक बट्टा दो आप एक सेकेंड समझ लीजिए, एक सेकेंड समझ लीजिए क्या होगा, यहाँ पर लिख देते हैं। पैंतीस को एक से गुना कीजिएगा तो पैंतीस होगा एंड नीचे में दो होगा, इतना वर्ग इकाई, इतना वर्ग इकाई आपका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा त्रिभुज ए सी डी का। तो आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल तो नहीं निकालना था, आपको निकालना था चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को जोड़ देंगे। तो चलिए दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को जोड़ेंगे तो क्या होगा समझिएगा। तो लिखेंगे इसीलिए, इसीलिए चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल, इसीलिए चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल, ए बी सी डी का क्षेत्रफल, ए बी सी डी का क्या निकालना है मुझे, क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल निकालने के लिए दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को क्या करना होगा, जोड़ना होगा। तो पहला त्रिभुज का क्षेत्रफल देख लीजिए कितना है, इक्कीस बट्टा दो। तो हम यहाँ पर इक्कीस बट्टा क्या करेंगे, दो लिखेंगे, और प्लस दूसरा त्रिभुज का क्षेत्रफल है पैंतीस बट्टा दो। तो दोनों को जोड़ देंगे तो देखिए क्या मिलेगा, दो और दो का एलसीएम दो, दो एक का दो, इक्कीस एक का इक्कीस, और प्लस दो एक का दो, पैंतीस का क्या होगा, पैंतीस होगा। हल्का आप आ जाइए इधर, पैंतीस इक्कीस हो जाएगा आपका छप्पन, कितना होगा, छप्पन होगा। तो हम लिखेंगे यहाँ पर छप्पन बट्टे दो, छप्पन बट्टे दो, दो से छप्पन को भाग दीजिएगा, दो से छप्पन को भाग दीजिएगा तो आप सभी जानते हैं अट्ठाईस होगा, कितना होगा, अट्ठाईस। तो यहाँ पर अट्ठाईस वर्ग आ, मात्रक, अट्ठाईस वर्ग मात्रक या इकाई भी लिख सकते हैं। फाइनल क्या हो गया, आंसर हो गया। इस तरह से ये क्वेश्चन आप आराम से बना सकते हैं, कुछ नहीं है, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए एंड जोड़ दीजिए। अब आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये क्या पूछ रहा है, एक मिनट देखिए, तब तक हल्का हम पानी पी लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। चीज़ों को समझने सीखने की क्या कीजिए, कोशिश कीजिए। ये लास्ट ही क्वेश्चन है तो समझिएगा क्या है नहीं है। यहाँ पर हम चलते हैं हल करने की ओर, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे। कक्षा नौ में आपने पढ़ा है अध्याय नौ उदाहरण तीन में, अध्याय कक्षा नौ के चैप्टर नौ और उदाहरण तीन में क्या पढ़ा है भाई आपने, कि किसी त्रिभुज की एक माध्यिका उसे दो आ, उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले दो त्रिभुजों में विभाजित करती हैं। आपने पढ़ा है कि किसी त्रिभुज की जो माध्यिका होती है उसे दो बराबर बराबर क्षेत्रफल वाले भागों में बांटती है। तो आपको क्या करना है, उस त्रिभुज एबीसी के लिए, उस त्रिभुज एबीसी के लिए इस परिणाम का सत्यापन कीजिए जिसके शीर्ष आपको दे दिए गए हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे बहुत ही अच्छा वाला। एक अच्छा वाला क्या करना होगा, हमें त्रिभुज बनाना होगा। चलिए आ जाओ प्यारे बच्चों त्रिभुज। तो हम यहाँ पर एक क्या ले लेते हैं, त्रिभुज ले लेते हैं। एंड भाई तुम हट जाओ एक सेकेंड। हाँ चलो ऐसा वाला त्रिभुज लेना है नहीं तो, अरे भाई हम्म चलिए मान लीजिए कि ये त्रिभुज हमने ले लिया, ये त्रिभुज हमने ले लिया, ये आप समझ लीजिए, ठीक है, ठीक। ये त्रिभुज हमने क्या कर लिया, ले लिया। एंड हल्का और बड़ा कर लेते हैं ताकि कमी ना हो मुझे कुछ। चलो ये त्रिभुज ले लिया हमने। अब इसी पर सारा कर्मकांड करेंगे हम लोग। क्या बोला आ, कि त्रिभुज है एबीसी, कोई कोई त्रिभुज क्या है, एबीसी है। मान लीजिए ये ए है प्यारे बच्चों, जिसका निर्देशांक क्वेश्चन में दिया गया है चार कॉमा माइनस छः, चार कॉमा माइनस छः, और इसको बोल दीजिए बी, और बी का निर्देशांक दिया गया है तीन कॉमा माइनस दो, तीन कॉमा माइनस दो जो है दिया गया है। और ये है सी, और सी का निर्देशांक पाँच कॉमा दी दो है, पाँच कॉमा कितना है, दो। अब आपको बोला गया कि कक्षा नौ में आप पढ़े थे कि किसी त्रिभुज की एक माध्यिका जो है उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले दो त्रिभुज में विभाजित करती हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि अगर मान लीजिए कि मैं एक माध्यिका खींचता हूँ, मैंने एक माध्यिका खींचा मान लीजिए यहाँ से ए से यहाँ पर मैंने एक क्या खींचा, माध्यिका खींचा, ठीक है। इस ए से डी, ए से डी मैंने एक क्या खींचा, माध्यिका खींचा मान लीजिए। तो इस माध्यिका का मतलब है कि कोण ए का हमने समद्विभाजन किया, दो बराबर भागों में क्या कर दिया, बांट दिया। तो इसका मतलब है कि ये ए डी जो है इस त्रिभुज को दो त्रिभुज में बांट दिया। बांट तो दिया, देख रहे हैं हम भी कि दो त्रिभुज में बांट दिया है, लेकिन उस कक्षा नौ के जो अध्याय नौ में उदाहरण तीन में जो आप पढ़ाई किए थे उसका कहना था कि ये दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होगा। वही बोला कि त्रिभुज के एक माध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले दो त्रिभुजों में विभाजित करती हैं। तो हमें वही दिखाना है, वही बोला गया कि त्रिभुज एबीसी के लिए इस परिणाम का सत्यापन कीजिए, यानी कि हमें प्रूव्ड करना है कि इस दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल एक जैसा है कि नहीं। कक्षा नौ में जो बोला गया था कि दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल एक जैसा होगा अगर माध्यिका से खींचेंगे तो, तो वो एक जैसा है कि नहीं है, यही हमें क्या करना है, बताना है। तो कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए हमें दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना होगा। दोनों त्रिभुज का क्या निकालना होगा? क्षेत्रफल। और दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे उसके बाद ही हमें पता चल पाएगा। तो देखिए दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे, जब तक कि मुझे डी का निर्देशांक न दिया गया हो। डी का निर्देशांक अगर नहीं देंगे तो क्षेत्रफल नहीं निकलेगा। चलिए सबसे पहले हम डी का क्या करेंगे, निर्देशांक निकालेंगे। ठीक है, अब देखिए जो एडी है वो माध्यिका है, तो माध्यिका जो है सामने वाले भुजा को दो बराबर भागों में बांटती है। सामने वाले भुजा को दो बराबर भागों में क्या करती है, बांटती है, ये आपको पता होना चाहिए। तो हम जब हल करने के लिए जाएंगे तो उस चीज़ों को यहाँ पर लिखेंगे। लिखेंगे चूँकि ए डी त्रिभुज ए बी सी की माध्यिका है, लिखेंगे चूँकि ए डी त्रिभुज ए बी सी की, त्रिभुज ए बी सी की माध्यिका है। माध्यिका है। हमने लिख दिया कि चूंकि त्रिभुज ये ए डी जो है, मतलब भुजा ए डी जो है त्रिभुज ए बी सी की माध्यिका है। अब जो माध्यिका होती है वो सामने वाले भुजा को दो बराबर भागों में बांटती हैं, तो लिखेंगे इसीलिए डी भुजा बी सी का मध्यबिंदु होगा। इसीलिए डी भुजा बी सी का, डी भुजा बी सी का, बी बी सी का मध्यबिंदु होगा, बी सी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु होगा, मध्य बिंदु होगा। देखो याद रखो एक बात, मैं आपको पूरा सिस्टमैटिक बता रहा हूँ और वो सारा सिस्टम बता रहा हूँ कि अगर आप ऐसे लिखिएगा एग्जाम में तो एक भी मार्क नहीं कटेगा, आंसर राइटिंग भी आपका साथ ही साथ होता जा रहा है, ठीक है। अब डी जो है भुजा बीसी का मध्य बिंदु होगा, ये आपने क्या कर लिया, देख लिया। अब याद रखिएगा हमेशा ये होता है, अगर एडी माध्यिका है तो कोई भी किसी भी कोण से आप माध्यिका खींचिए तो माध्यिका जो है वो सामने वाले भुजा को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कि सामने वाले भुजा का मध्य बिंदु होता है। सामने वाले भुजा का क्या होता है, मध्य बिंदु होता है। तो डी चूंकि बीसी का मध्य बिंदु है तो इसीलिए यहाँ पर हम डी का निर्देशांक निकाल सकते हैं आराम से। डी का निर्देशांक बराबर, डी का निर्देशांक बराबर, तो डी का निर्देशांक हम मध्य बिंदु वाले फार्मूला से निकाल सकते हैं क्योंकि डी जो है बीसी का मध्य बिंदु है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, मध्य बिंदु वाला फार्मूला लिखेंगे, x one plus x two बट्टे two comma y one plus y two और बट्टे टू, ठीक है। चलिए अब मान बैठाइए, ये B होगा पहला बिंदु और C होगा दूसरा बिंदु, तो x1 का मान तीन होगा, x2 का मान पाँच होगा, तो हम लिखेंगे तीन प्लस पाँच बट्टे में दो होगा, कॉमा वाई वन होगा माइनस दो और ये होगा प्लस दो, तो माइनस दो और वाई टू का मान प्लस दो बट्टे में होगा दो। फिर देखिए कि क्या होगा, तो सर यहाँ पर तीन और पाँच आठ बट्टे दो होगा, आठ बट्टे दो हुआ और दो और माइनस दो ऊपर में हो जाएगा जीरो बट्टे दो, कितना होगा, जीरो बट्टे दो होगा। हल्का एक स्टेप यहाँ पर ही लिख देते हैं, आठ बट्टे दो का प्यारे बच्चों मतलब होगा चार, और जीरो बट्टा दो जो है वो होगा, हाँ भाई साहब दो नहीं जीरो होगा, कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो आपको डी का निर्देशांक मिल गया चार कॉमा जीरो। डी का निर्देशांक क्या मिला, तो यहाँ पर आपको मिल गया चार कॉमा जीरो, चार कॉमा क्या मिल गया, जीरो मिल गया। अब तो आप आराम से काम कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे कि दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल, इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल और इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल एक जैसा है कि नहीं है। तो कैसे पता चलेगा कि दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल एक जैसा है कि नहीं? तो सर दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या करना होगा, निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम ए बी डी का क्षेत्रफल निकालेंगे। किसका क्षेत्रफल निकालेंगे? ए बी डी का। तो चलिए अब हम त्रिभुज ए बी डी का क्या निकालते हैं? क्षेत्रफल। तो लिखेंगे यहाँ पर अब अब त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, ए बी डी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला आप पहले लिख लीजिए, one by two into X one into Y two minus यहाँ पर आपका होगा वाई थ्री कोष्ठ बंद plus X two into Y three minus Y one, Y three minus क्या होगा, वाई वन होगा, फिर कोष्ठ बंद और प्लस में हम लिखेंगे एक्स थ्री, एक्स थ्री लिख दीजिए। और एक्स थ्री लिख करके हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पर करेंगे Y one minus Y two, मतलब हम्म Y one minus Y two ही करेंगे, वाई वन माइनस करेंगे वाई टू, कोष्ठ बंद बड़ी कोष्ठ बंद। अब मान बैठाना है, लड्डू पाना है। देखिए वन बाई टू जो है वो वहाँ वन बाई टू लिखा जाएगा। एक्स वन का मान देखिए ए बी डी में, देखिए यहाँ पर ए होगा पहला बिंदु, बी होगा दूसरा बिंदु और डी होगा तीसरा बिंदु। तो ए में एक्स निर्देशांक ही एक्स वन कहलाएगा, तो एक्स वन का मान है चार, तो यहाँ पर हम लिख देंगे चार। Y two minus Y three, तो देख लीजिए माइनस दो और जीरो है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे वाई टू का मान माइनस दो और माइनस वाई थ्री का मान जीरो है तो जीरो लिखेंगे, प्लस में लिखेंगे एक्स टू का मान। तो एक्स टू का मान देख लीजिए तीन है, तो यहाँ पर हम चलिए लिख देते हैं तीन। और अब आपको Y three minus Y one, तो वाई थ्री का मान देख लो भाई साहब जीरो था, फिर माइनस वाई वन, तो वाई वन का मान देख लीजिए, वाई वन का मान है माइनस छः, वाई वन का मान कितना है माइनस छः है। अच्छा गलती नहीं ना हो गया भाई, माइनस छः है लिख दीजिए माइनस छः, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हम माइनस छः लिख देंगे और फिर प्लस में आपको लेना है एक्स थ्री। एक्स थ्री देख लीजिए कौन है, जो डी बिंदु है ना, तीसरा बिंदु है, तो इसी का चार जो है एक्स थ्री होगा, तो ये चार हमारा हो गया एक्स थ्री का वैल्यू, चार हो गया एक्स थ्री का वैल्यू, चार लिख लेंगे कोष्ठ के अंदर Y one minus Y two, तो वाई वन है आपका माइनस छः और वाई टू है माइनस दो, तो क्या होगा माइनस छः दो लिख लेंगे, फार्मूला वाला माइनस, और वाई टू का मान माइनस दो है तो यहाँ पर प्लस दो हो जाएगा, माइनस दो है तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों हमारा, हाँ हो जाएगा प्लस दो।
अब इसको हल कर लीजिए, हल करिएगा क्या होगा, देखने समझने सीखने की कोशिश कीजिए। होगा यूँ कि यहाँ पर आप जो है वन बाई टू है तो वन बाई टू लगा दीजिए। कोष्ठ के अंदर देखिए चार है तो चार रहेगा, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, और माइनस दो और जीरो ये माइनस दो ही रहेगा। प्लस तीन है तो प्लस तीन लिखेंगे, कोष्ठ हटाएंगे तो गुना आएगा, लेकिन जीरो माइनस छः माइनस छः ही होगा तो ऐसे लिखेंगे हम। प्लस चार है तो प्लस चार, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, माइनस चार यहाँ पर हो जाएगा क्योंकि माइनस छः और प्लस दो है। अब कोष्ठ को बंद कर दीजिए, बढ़ जाइए आगे। एक बट्टा दो होगा तो यहाँ पर एक बट्टा दो लिखेंगे, कोष्ठ को रखिए ऐसे, चार को माइनस दो से गुना कीजिएगा तो माइनस आठ होगा, और फिर यहाँ पर छत्रिक अट्ठारह होगा, और फिर माइनस में चार चौके सोलह होगा। ठीक है, अब इसको गुना वगैरह कर लीजिए आप लोग, गुना वगैरह कीजिएगा तो कितना होगा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर हमें लग रहा है कि कुछ समस्या तो नहीं हो रहा है ना भाई, और समस्या होना भी नहीं चाहिए। एक मिनट, माइनस चार, चार चौके सोलह बिल्कुल ठीक ही जा रहा है। हम्म, देखिएगा क्या होगा, लेकिन ये एक हमें गलत लग रहा है कि सबके सब क्या आ गया, माइनस में ही आ रहा है। हम्म, चार दूना आठ माइनस में ठीक है, तीन छक्के अठारह भी आपका माइनस में जा रहा है, जो कि प्लस में अठारह आना चाहिए। एक मिनट रुक जाओ, ये छः जो है माइनस कैसे है वो हमें देखना होगा। वाई वन का मान देखिए तो कितना है, वाई वन का मान, एक मिनट हम देखते हैं वाई वन का मान। तो वाई वन का जो मान है भाई, भाई साहब माइनस छः है, ओहो माइनस छः है तो ये फार्मूला वाला माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा ना, ये भी तब आपका प्लस हो गया, तो यहाँ पर वो प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये हटा देंगे, सीधा छः लिख देंगे हम, सीधा क्या लिख देंगे, छः लिख देंगे। छः लिखने के बाद ये छत्रिक अठारह ये प्लस में हो जाएगा, प्लस में कितना होगा, अठारह होगा, ठीक है ना। अब ठीक है आपका एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिख लीजिए, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, और देखिए अट्ठारह में से सोलह घटाइएगा तो बचेगा प्यारे बच्चों दो, और दो में से आठ घटाइएगा तो हो जाएगा माइनस छः, माइनस कितना होगा, छः होगा। अब आप भाग वगैरह दे लीजिए, तो दो से छः को भाग दीजिएगा तो माइनस तीन होगा, कितना होगा, माइनस तीन। और वैसे क्षेत्रफल कभी भी माइनस में नहीं होता है, तो इसीलिए हम माइनस हटा देंगे, इसमें से माइनस क्या कर देंगे, हटा देंगे, तो हम सीधा सीधा लिख देंगे, या फिर माइनस है तो रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए माइनस तीन वर्ग इकाई, वर्ग इकाई आपको मिला कौन चीज, तो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल। इसी तरह से हम दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल भी निकालेंगे। तो दूसरा त्रिभुज क्या है, जरा दिमाग लगाइए, ध्यान लगाइए। दूसरा त्रिभुज होगा ए डी सी, कौन होगा, ए डी सी होगा। तो चलिए त्रिभुज ए डी सी या ए सी डी भी बोल सकते हैं, लेकिन चलो ए डी सी का ही निकालते हैं। त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल तो लिखेंगे पुनः, क्या लिखेंगे, पुनः त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं प्यारे बच्चों। तो ए डी सी का क्षेत्रफल निकालने के लिए जाइएगा तो आप सभी को पता है पहले क्षेत्रफल सूत्र लिखना होगा। तो चलिए लिखेंगे, क्या दिक्कत है। हम क्षेत्रफल सूत्र लिखेंगे, लिखेंगे एक बट्टा दो इंटू एक्स वन और X one into Y two, X one into क्या होगा, तो वाई टू माइनस होगा यहाँ पर आपका वाई थ्री और फिर प्लस में होगा आपका X two, X two into क्या हो जाएगा सर, एक्स टू इंटू होगा Y three minus Y one और फिर प्लस में होगा आपका एक्स थ्री, एक्स थ्री हो गया, एक्स थ्री इंटू क्या होगा, तो sir Y one minus Y two, Y one minus Y two. देखिए कितना बार हम लोग फार्मूला लिख लिए, इतना बार फार्मूला लिखिएगा तब तो आपको फार्मूला लिखते लिखते ही याद हो जाएगा, रटना पड़ेगा नहीं। रिवीजन ये कहलाता है, और रिवीजन कर कर के अगर आप ठीक कर लेते हैं तब तो आपको रटने की कोई ज़रूरत कभी पड़ेगा ही नहीं। तो चलिए अब हम लोग जो है इसमें केवल मान बैठाएंगे और चीज़ें आराम से हमें मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एक बट्टा दो जो है हम सेम टू सेम एक बट्टा दो लिख लेते हैं। कोष्ठ के अंदर देखिए एक्स वन, ए होगा पहला बिंदु, डी होगा दूसरा बिंदु और सी होगा तीसरा बिंदु। तो हम क्या करेंगे, एक्स वन का मान देखेंगे कि क्या है आपके इस वाले क्वेश्चन में। एक्स वन, एक्स वन है भाई साहब चार, तो हम यहाँ पर लिख देंगे चार। तो यहाँ पर आप एक्स वन का मान लिख दीजिए चार। कोष्ठ के अंदर देखिए Y two minus Y three, तो देखिएगा Y two minus Y three के बारे में कि वाई टू क्या है। तो वाई टू सीधा सीधा जीरो और वाई थ्री है दो, तो जीरो और माइनस दो होगा। जीरो माइनस कितना होगा, दो, तो जीरो माइनस होगा दो। फिर प्लस में आपको लेना है एक्स टू, तो देखिए एक्स टू कितना है, तो एक्स टू देखिएगा तो एक्स टू है चार, क्योंकि ए डी सी बोल रहे हैं तो एक्स टू कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए लिखते हैं चार, एक्स टू कितना लिखेंगे हम, लिखेंगे चार, तो चार लिख लिए यहाँ पर। और Y three minus Y one, तो वाई थ्री का वैल्यू तो भाई साहब आपका दो था और माइनस करेंगे वाई वन, तो वाई वन का मान देखिए कितना है, वाई वन का मान है माइनस छः। अगली बार वाला गलती मत कर लीजिएगा, तो माइनस छः है और फार्मूला का माइनस तो हो जाएगा प्लस छः। फिर एक्स थ्री का मान लिखिए यहाँ पर, तो एक्स थ्री जो है आप ए डी सी, तो एक्स थ्री का मान हो जाएगा पाँच। एक्स थ्री का मान कितना होगा, पाँच होगा, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर पाँच, ठीक है। और फिर आप क्या करेंगे, Y one minus Y two, तो वाई वन का मान कहीं पर लिखे हैं, देखिए वाई वन का मान लिखे हैं माइनस छः, वाई वन का मान लिखे हैं माइनस छः, तो यहाँ पर माइनस छः लिख दीजिए, और माइनस वाई टू, तो वाई टू का मान यहाँ पर आपने लिखा है जीरो, तो वहाँ भी क्या होगा, जीरो होगा, कोष्ठ बंद बड़ी कोष्ठ बंद। अब इसको जोड़ घटाव कर लीजिए, चैप्टर ही खत्म हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। एक बट्टा दो लिख लीजिए, कोष्ठ चार गुने यहाँ पर होगा माइनस दो, चार गुने माइनस दो होगा, प्लस में आपको चार दिख रहा होगा, कोष्ठ हटाइएगा तो गुना होगा, और दो प्लस छः कर दीजिए, दो प्लस कितना कर दीजिए, छः कर दीजिए। तो दो प्लस छः जब कीजिएगा हम्म तो भाई साहब आठ होगा, इतना सोचने की क्या ज़रूरत है। प्लस पाँच है तो प्लस पाँच लिख लेंगे और गुने में माइनस छः करना होगा, क्या करना होगा, माइनस छः करना होगा। अब आगे बढ़ते जाइए, वीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो। कोष्ठ के अंदर देखिए चार दूना होगा माइनस आठ, प्लस में होगा आपका आठ चौके बत्तीस, और फिर प्लस में होगा छः, प्लस नहीं होगा ये माइनस होगा, देखिएगा हाँ, यहाँ पर माइनस पाँच छक्के तीस, पाँच छः कितना होगा, तीस होगा। अब बात यूँ है कि देख सकते हैं आप भी, एक बटा दो देखा, कोष्ठ हटाएंगे गुना होगा बत्तीस और माइनस तीस प्लस दो होगा, और दो और माइनस छः माइनस आठ, तो ये माइनस छः होगा। अब आप काट लीजिए, सेम आया जी, सेम आया। आप देख सकते हैं कि दो से छः को भाग दीजिएगा तो तीन मिलेगा, यानी कि यहाँ पर आपको सेम चीज़ मिल रहा है। तो कितना मिल रहा है, माइनस तीन वर्ग इकाई, माइनस तीन वर्ग इकाई आपका आ गया। तो लिखिएगा अतः त्रिभुज की माध्यिका इसे दो बराबर क्षेत्रफलों के त्रिभुज में विभाजित करता है, क्योंकि दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल तो मुझे सेम मिला, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल तो मुझे क्या मिला, सेम मिला। अच्छा क्या करना था देख लेते हैं, करना था आपको सत्यापित करना था कि आ, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल सेम होगा कि नहीं। तो लिखिएगा यहाँ पर, इसीलिए सॉरी इसीलिए फिर इसीलिए नहीं लिखना है, लिखिएगा यहाँ, क्या लिखिएगा, यहाँ, यहाँ क्या हुआ तो दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर हो गया, तो लिखेंगे यहाँ त्रिभुज, त्रिभुज A D A C D था पहले, नहीं ए बी डी था, सॉरी ए बी डी था, देख लेते हैं कि ए बी डी था कि नहीं, तो ए बी डी है, ए बी डी का क्षेत्रफल, तो लिखेंगे यहाँ त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, ए बी डी का क्षेत्रफल जो है वो बराबर है त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल, ए डी सी का क्षेत्रफल, ए डी सी का क्षेत्रफल, ये हो गया भाई साहब proved, P R O V E D, ये प्रूव्ड हो गया। हल्का प्रूव्ड को हिंदी में लिख देते हैं, मतलब साफ साफ लिख देते हैं, P R O V E D, ये प्रूव्ड हो गया, यानी कि सिद्ध हो गया। ये दिखाने के लिए बोला ही था तो हमने दिखा दिया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि त्रिभुज की माध्यिका उसे दो बराबर क्षेत्रफलों के त्रिभुज में विभाजित करता है, ऐसा उसमें जो है आ, बोला था, तो ऐसा बिल्कुल ही हो गया। ठीक है, इस तरह से आपका ये चैप्टर ही पूरा कंप्लीट हो गया। थैंक यू सो मच आप सभी को सेशन में लास्ट तक बने रहने के लिए। जितने प्यारे बच्चे अगर अभी तक जो है L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें आपको मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट का भी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, भी भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल ही फ्री में यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, आ, मिल जाएगा। आशा करते हैं कि आज का जो सेशन है वो आपको समझ में आया होगा। Thank you so much, good bye, take care. अब अगले क्लास में इस चैप्टर का करेंगे हम ऑब्जेक्टिव प्रश्न। क्या करेंगे? ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.